हेलो दोस्तों, स्वागत है PolytechnicStudies पे। मैं हूँ आर के सिंह। तो दोस्तों हम लोग डिस्कस कर रहे थे वेस्ट बंगाल पॉलिटेक्निक के लिए जो important question series and start किए थे Applied Chemistry सब्जेक्ट से। तो पहला चैप्टर एंड दूसरा चैप्टर हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए हैं। आज जो है हम लोग तीसरा चैप्टर एंड चौथा चैप्टर, तीसरा चैप्टर क्या है हाइब्रिडाइजेशन, चौथा चैप्टर क्या है आपका सोल्यूशन, ठीक है। तो ये दोनों चैप्टर को आज हम लोग क्या कर लेंगे, उसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लेंगे। एंड इस चैप्टर से जो भी टॉपिक हमें पढ़ के जाना है, जो भी देख के जाना है एंड जो अच्छी तरह से देख के जाना है, अच्छी तरह से प्रिपेयर करके जाना है, सभी मैं आपको इसी वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। चलो बातें कम करके डायरेक्ट स्टार्ट करते हैं, क्योंकि एग्ज़ाम टाइम नज़दीक आ चुका है, 22 अप्रैल से जो है स्टार्ट होने वाले हैं, ठीक है। एंड अभी का जो नोटिस है आप लोगों को मिल गया होगा कि आप लोगों का जो इंटरनल एक्सटर्नल है वो पोस्टपोन हो चुका है। वो कब होगा, थ्योरी पेपर के बाद होगा, उसको लिया जाएगा, ठीक है। डेट आपको बताया जाएगा। चलो तो आज हम लोग क्या करेंगे, Applied Chemistry का, Applied Chemistry का जो थर्ड चैप्टर है Hybridization & Solution जो है उसका क्वेश्चंस देखने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हाइब्रिडाइजेशन से स्टार्ट करते हैं। हाइब्रिडाइजेशन में what is hybridization of orbital, what, अच्छा ये हो गया, what is hybridization of orbitals, ठीक है, okay. This is the double star question, direct पूछा गया है इसको कि हाइब्रिडाइजेशन ऑर्बिटल्स का हाइब्रिडाइजेशन हम लोग किसको कहते हैं, ये डायरेक्ट पूछा गया है, ओके। एंड, uh, चलो दूसरा, what is, what is S P hybridization, hybridization give example, okay. तो ये हो गया दूसरा क्वेश्चन एंड ये भी पूछा गया है दोस्तों। चलो तीसरा क्वेश्चन चले आते हैं, ये दो नंबर इसको दो से लिखते हैं। एंड तीसरा क्वेश्चन है explain with example, explain with example the sp2 and sp3 hybridization, hybridization.
ठीक है, ओके। तो sp2 भी पूछा जा सकता है, sp3 भी पूछा जा सकता है, तो तीनों को जो है हमारा हमको देख के जाना है अच्छी तरह से, ठीक है। This is the again double star question. यहाँ पे दो सवाल एक साथ मैंने लिख दिए हैं एंड यहाँ पे एक सवाल है। तो S P, S P two, S P three ये तीनों को जो है देख के जाना है, क्योंकि हमारे सिलेबस में ये तीनों ही है, इससे आगे आपको नहीं पढ़ना है। ओके, चलो चौथा क्वेश्चन चले जाते हैं हम लोग। What type of hybridization occurs in the formation of diamond and graphite? What type of hybridization occurs, occurs in the formation of diamond and graphite? तो this is the single star question. पांच नंबर क्वेश्चन चले जाते हैं। State the nature of hybridization that occurs in carbon during formation of methane. This is the triple star question. State, state the nature of hybridization that occurs in the formation of, in the formation of methane. Okay, in the formation of methane. चलो ये ट्रिपल स्टार क्वेश्चन हो गया। छठा question, give the orbital picture of CH4। Give the orbital picture of CH4। तो CH4 का जो ऑर्बिटल पिक्चर होता है, जो शेप होता है, ठीक है, वो हमें ड्रॉ करना आना चाहिए एंड उसके साथ साथ थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन, ठीक है ना। तो this is the triple star question, ये पूछा गया है। Seven number, give the orbital structure, give the orbital structure of BCl2, ठीक है, this is the double star question. Okay, आठ number question, give the orbital picture of C two H four. तो this is again double star question. तो देखो इस चैप्टर में से कुछ ही सवाल बनते हैं एंड वो सभी के सभी सवाल जो है एक बार ना एक बार पूछा गया है। तो ये सभी सवाल जो है इस चैप्टर से पूछा जाता है। ओके, तो डेफिनेटली आप लोग ये मान, मान सकते हैं कि इस चैप्टर से एक सवाल तो आपको डेफिनेटली पूछा जाएगा। तो ये आठ सवाल को अगर रेडी करके जाते हैं डेफिनेटली आप करके आ पाएंगे, ठीक है ना। चलो, तो ये हमारा हो गया क्या, तीसरा चैप्टर। अभी चले आते हैं हम लोग किसमें, चौथा चैप्टर दैट इज सोल्यूशन। तो यूनिट नंबर वन कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम लोग यूनिट नंबर टू वाटर को डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग वाटर को जो है स्टार्ट करने वाले हैं एंड वहाँ से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो भी देखेंगे, ठीक है। एंड मैं कोशिश करूँगा कि आपके एग्ज़ाम से पहले एमसीक्यू के कुछ सीरीज़ मैं करा दूँ, ठीक है, कुछ एमसीक्यू मैं आपको सॉल्व करा दूँ। तो जो बंगाली बोर्ड के स्टूडेंट्स हैं, वेस्ट बंगाल बोर्ड के, तो आपके लिए दूसरा चैनल मैंने खोला है, ठीक है। एंड उस वहाँ पे मैं क्वेश्चंस के कुछ एक्सप्लेनेशन देने वाला हूँ, बिल्कुल लाइव आके दूंगा, बंगाली में दूंगा। तो आपको वो चैनल जो है सब्सक्राइब कर लेनी है, Polytechnic Studies WBSCTE, okay. आपको यूट्यूब में मिल जाएगा, अगर डायरेक्ट सर्च करते हैं तो भी मिल जाएगा, या फिर Polytechnic Studies इस चैनल पे है ना, तो इस चैनल में चैनल सेक्शन में जाइएगा, चैनल सेक्शन में आपको वो वाला चैनल देखने को मिल जाएगा, ठीक है। या फिर होम पेज में भी आपको मिल जाएगा वो चैनल, वहाँ से आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर वेस्ट बंगाल बोर्ड के स्टूडेंट है तो फिर डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिएगा, ओके। चलो अभी सोल्यूशन से कुछ क्वेश्चन है, सोल्यूशन से कुछ क्वेश्चन जो है आप लोग देख के जाइएगा बस। एक number, what is the pH of a solution, ठीक है, solution, what is the pH of a solution, this is a double star question, okay. दूसरा, what is the pH value of ten to the power minus eight normality of, ठीक है। चलो सिंगल स्टार क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन है, what is meant by zero point three molar solution, ठीक है। तो this is a single star question. इस तरह के सवाल जो है पूछा जा सकता है। Four number question, What is primary and what is secondary, secondary solution. ठीक है, चलो तो इसको भी देख के जाना है। पाँच number, what is pH scale, what instrument is used to measure pH value. Okay, double star question. तो इस चैप्टर से सिर्फ मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को ही बता रहा हूँ। Derive the relation between milligram per liter and ppm. ठीक है, this is the 4 star question. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग क्या कीजिएगा कि जो सॉल्यूशन का जो कंसंट्रेशन है उसको हम लोग कौन से कौन से यूनिट में क्या करते हैं, कौन से कौन से यूनिट में रिप्रेजेंट करते हैं, वो भी आप लोग देख लीजिएगा। जैसे कि मिलीग्राम लीटर हो गया, पीपीएम हो गया, डिग्री फ्रेंच हो गया, ठीक है ना। तो ये सभी क्या है हमारा यूनिट्स है। ओके, नाउ और एक क्वेश्चन लिख देता हूँ, दैट इज एक्सप्लेन मोलारिटी। ठीक है, एक्सप्लेन मोलारिटी। ओके, तो this are the question from this chapter. And दोस्तों यहाँ से इस चैप्टर से जनरली न्यूमेरिकल प्रॉब्लम पूछा जाता है, मैथ्स पूछे जाते हैं मैक्सिमम। ओके, तो अगर ये क्वेश्चन आप रेडी करके जाएंगे तो चांसेस है, वरना मैथ्स इस चैप्टर से मैथ दिया जाएगा। एंड मैं अभी आपको मैथ सॉल्व करने के लिए सजेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि अगर आप लोगों ने पहले से पढ़ के रखा है इस चैप्टर को तो मैथ करिए, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन, लेकिन अगर पहली बार, मतलब आगे कुछ भी नहीं पढ़ा, अभी पढ़ेंगे फिर जाएंगे एग्ज़ाम देने, इस, इसी महीने में पढ़ेंगे पहली बार, तो फिर डेफिनेटली मैथ आप ठीक तरह से कर नहीं पाएंगे। ओके, तो मैथ करने के लिए आपको फिर से अलग से टाइम देना होगा, तो थोड़ा सा टाइम तो उधर चला जाएगा ना, ठीक है। एंड बहुत सारे सब्जेक्ट्स भी है, तो मैं यही सजेस्ट करूँगा कि थ्योरी पार्ट को मजबूत करके जाओ, बस हो जाएगा। मैथ को स्किप कर देना वहाँ पे, मैथ क्योंकि ऑप्शंस तो आपको मिल जाते हैं ना, जैसे कि ग्रुप ए में, ग्रुप बी में एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा क्वेश्चन होते हैं, तो जिस क्वेश्चन में मैथ होगा उस क्वेश्चन को छोड़ के बाकी क्वेश्चंस को मैं करने की कोशिश करूँगा। ये मेरा पहला मोटिव रहेगा, क्योंकि अगर मैथ करने जाता हूँ बाई चांस एक गलती हो जाता है तो पूरा मैथ ख़त्म, पूरा मार्क्स ख़त्म, ठीक है ना। एक छोटी सी गलती की वजह से पूरा मार्क्स जो है वो जीरो हो जाएगा। मैथ का यही रूल है, अगर मैथ सही है तो फिर पूरा मार्क्स मिलेगा, कोई भी नंबर कट नहीं होगा। अगर मैथ गलत है तो पूरा नंबर कट लिया जाएगा, कोई भी मार्क्स नहीं मिलेगा, ठीक है। लेकिन थ्योरी में आप लोग अगर आधा भी लिख के आ, लिख के आते हैं ना तो आपको कुछ मार्क्स तो मिल जाएगा। पूरा लिखते हैं तो पूरा मार्क्स मिलने के चांसेस है। ओके, तो यहाँ पे ये हम लोग ऐसे करेंगे। ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि मैथ बिल्कुल मत करिए, अगर आपके पास टाइम है, अगर आप मेहनत करना जानते हैं या फिर मेहनत करने के लिए रेडी है, पहले से थोड़ा सा आप लोग पढ़े हैं ऑलरेडी, तो फिर मैथ करिए, नो प्रॉब्लम, नो डाउट, ठीक है। अगर टाइम, टाइम के हिसाब से देखें, अगर आप लोग सारी चीज़ों को मैनेज करना चाहते हैं तो मैथ्स को थोड़ा सा अवॉइड करना होगा, थोड़ा सा साइड पे रखना होगा। खास करके ये जो केमिस्ट्री के मैथ्स है, फिजिक्स के जो मैथ्स है, उसको साइड में करना होगा। जो सिंपल सिंपल तरह के मैथ्स है वो तो आप लोग डेफिनेटली कर सकते हैं, उसमें कोई डाउट नहीं। लेकिन थोड़ा सा जो डिफिकल्ट लेवल पे चला आता है उसको हम लोग थोड़ा सा साइड में ही रखेंगे। ओके, चलो तो फिर यहाँ से इस वीडियो को एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जो पांचवा चैप्टर है वाटर, ठीक है। वाटर का हार्डनेस कैसे रिमूव किया जाता है, वाटर हार्डनेस क्या है, वहाँ से बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं, तो वो हम लोग जो है अगले वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ओके दोस्तों, चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.